Hello friend, this is Pradyuman, welcome to classy editing. जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख लिया है, हम लोग आज इस इमेज का full manipulation and colour grading सीखने वाले हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं आज की एडिटिंग की तरफ। तो आज के एडिटिंग के लिए हम लोग सबसे पहले इस इमेज को picsart में शेयर कर लेंगे, जिसे मैंने अनस्प्लैश से डाउनलोड किया था। ये हम लोग का इमेज picsart में इंपोर्ट हो चुका है। अब हम लोग इसे ले चलेंगे ड्रॉ टूल में एंड यहाँ जाएंगे हम लोग लेयर में एंड इस इमेज वाले लेयर को सिलेक्ट करेंगे। अब हम लोग जाएंगे इरेजर में एंड इरेजर के हार्डनेस को कर लेंगे approx ninety five and opacity full और साइज अपने हिसाब से करके इसके बैकग्राउंड को हम लोग इरेज कर लेंगे। यहाँ पर इमेज का बैकग्राउंड इरेज हो चुका है। अब हम लोग जाएंगे लेयर में एंड एम्प्टी लेयर सिलेक्ट करके यहाँ पे ऐड फोटो करके एक स्काई के इमेज को इंपोर्ट करेंगे। अब हम लोग इसके साइज को इंक्रीज करके इरेज किए हुए पार्ट को पूरी तरह से कवर कर लेंगे। एंड अब हम लोग जाएंगे लेयर में एंड इसे ड्रैग करके हम लोग नीचे कर लेंगे एंड यहाँ फिर से हम लोग एक एम्प्टी लेयर क्रिएट करेंगे एंड ऐड फोटो करके यहाँ पे खुद के इमेज को इंपोर्ट करेंगे। तो आज के एडिटिंग के लिए आप लोग को भी कुछ इसी तरह पोज में फ़ोटो क्लिक कराना होगा। अब हम लोग इसे रोटेट कर लेंगे, टर्न, एंड इसके साइज को हम लोग इंक्रीज कर लेंगे ताकि इसके बैकग्राउंड को इरेज करने में आसानी हो। अब हम लोग जाएंगे इरेजर में, मेक श्योर हम लोग का लेयर इसी पे सिलेक्टेड हो। एंड अब हम लोग जाएंगे इरेजर में, साइज अपने हिसाब से एंड हार्डनेस एक बार चेक कर लेंगे, नाइन्टी फाइव हो, सेट। अब हम लोग इसके बैकग्राउंड को इरेज कर लेंगे। यहाँ पे इमेज का बैकग्राउंड इरेज हो चुका है। अब हम लोग इसे सही पोजीशन पर करने के लिए लेयर पे जाएंगे, थ्री डॉट पे क्लिक करके ट्रांसफॉर्म करेंगे एंड इसे सही पोजीशन पे पुट कर लेंगे।
इमेज परफेक्ट पोजीशन पे हो चुका है, इसे कर लेंगे डन। एंड अब हम लोग ड्रॉ करेंगे शैडो। उसे ड्रॉ करने के लिए एक एम्प्टी लेयर क्रिएट करेंगे एंड इसे ड्रैग करके अपने इमेज के नीचे कर लेंगे। एंड अब हम लोग जाएंगे ब्रश में एंड यहाँ इसके हार्डनेस को हम लोग कर लेंगे कम एंड ओपेसिटी को भी कम कर लेंगे approx thirty thirty five and size अपने हिसाब से करके यहाँ पे शैडो ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर ओपेसिटी कम और साइज थोड़ा इंक्रीज करके बैक साइड में थोड़ा और शैडो ड्रॉ कर लेते हैं। यहाँ पे शैडो अच्छे से ड्रॉ हो चुका है। अब हम लोग लास्ट बार एक एम्प्टी लेयर क्रिएट करेंगे एंड यहाँ पे हम लोग करेंगे ऐड फोटो एंड एक सनसेट के इमेज को ऐड करेंगे एंड इसे हम लोग अपने मोबाइल पे कुछ इस तरह पुट करेंगे ताकि लगे हम लोग सनसेट का पिक क्लिक कर रहे हैं। इस इमेज को ट्रांसफॉर्म करके इसे और सूटेबल पोजीशन पे पुट कर लेंगे एंड यहाँ पे जो भी एक्स्ट्रा पार्ट्स है उसे इरेजर पे क्लिक करके इसे इरेज कर लेंगे। फाइनली फोटो मैनिपुलेशन का सारा काम हो चुका है। अब हम लोग इसे थ्री डॉट पे क्लिक करके सेव कर लेंगे एंड इसके कलर ग्रेडिंग के लिए इसे हम लोग लाइटरूम में इंपोर्ट कर लेंगे। ये हमारा इमेज लाइटरूम में इंपोर्ट हो चुका है। यहाँ पे हम लोग सबसे पहले जाएंगे लाइट इफेक्ट्स में एंड यहाँ एक्सपोजर को थोड़ा कम कर लेंगे एंड कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा इंक्रीज, हाईलाइट्स को थोड़ा डिक्रीज कर देंगे। यहाँ पे वाइट को थोड़ा इंक्रीज कर देंगे एंड ब्लैक्स को थोड़ा डिक्रीज। यहाँ पर लाइट्स का काम हो चुका है। अब हम लोग जाएंगे कलर्स में एंड यहाँ ओवरऑल कलर में टेम्परेचर को थोड़ा डिक्रीज कर देंगे एंड वाइब्रेंस को थोड़ा increase approx twenty five. And अब हम लोग जाएंगे मिक्स में एंड यहाँ रेड सिलेक्टेड है, इसके ह्यू को थोड़ा पॉजिटिव के साइड कर लेंगे एंड लुमिनेंस को थोड़ा डिक्रीज।
अब हम लोग सेलेक्ट करेंगे ऑरेंज कलर को एंड इसके सेचुरेशन को थोड़ा इंक्रीज़ कर देंगे approx twenty five and luminance को भी थोड़ा सा इंक्रीज़। अब हम लोग सेलेक्ट करेंगे ब्लू कलर को एंड इसके ह्यू को थोड़ा निगेटिव के साइड रखेंगे एंड सेचुरेशन को डिक्रीज़ कर देंगे माइनस नाइन्टी एंड लुमिनेंस को भी डिक्रीज़ कर देंगे अप्रोक्स माइनस सिक्सटी फाइव। यहाँ कलर्स का भी सारा काम हो चुका है, कर लेंगे डन। एंड अब हम लोग जाएंगे इफेक्ट्स में एंड यहाँ पे क्लैरिटी को थोड़ा इंक्रीज़ कर लेंगे एंड डी एस को भी थोड़ा इंक्रीज़ एंड विनेट को थोड़ा डिक्रीज़ कर लेंगे अप्रोक्स माइनस टेन ट्वेल्व। यहाँ इफेक्ट का भी काम हो चुका है। अब हम लोग लास्ट जाएंगे डिटेल्स में, यहाँ शार्पनिंग को कर लेंगे approx fifty and noise reduction को थोड़ा इंक्रीज़ कर लेंगे एंड कलर नॉइज रिडक्शन को भी थोड़ा सा इंक्रीज। देखिए इमेज लाइटरूम में आने से पहले कैसा था और अब कितना चेंज हो चुका है। अब हम लोग जाएंगे लास्ट सिलेक्टिव टूल में एंड यहाँ सिलेक्ट करेंगे ये स्क्वायर वाले ऑप्शन को एंड इसे राइट साइड से कुछ इस तरह से ऊपर की ओर ड्रैग करेंगे, थोड़ा नीचे कर लेते हैं। एंड अब हम लोग जाएंगे लाइट्स में एंड यहाँ पे एक्सपोजर को कम कर लेंगे। अब दोबारा प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे एंड फिर से वही स्क्वायर वाले को सिलेक्ट करेंगे एंड इस बार इसे लेफ्ट साइड से कुछ इस तरह से ऊपर की ओर ड्रैग करेंगे, थोड़ा और ऊपर कर लेते हैं। अब हम लोग जाएंगे लाइट्स में, इसका भी एक्सपोजर कम कर लेंगे। अब लास्ट बार हम लोग प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, इस बार हम लोग सेलेक्ट करेंगे ब्रश वाले को और इसे अपने बैक साइड पे कुछ इस तरह ड्रॉ करेंगे एंड फिर से हम लोग जाएंगे लाइट्स में एंड इसका भी एक्सपोजर थोड़ा कम कर लेंगे। अब इसे कर लेंगे डन। फाइनली कलर ग्रेडिंग का भी सारा काम हो चुका है। देखिए इमेज पहले कैसा था, अब कितना चेंज हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करके मुझे मोटिवेट करें और इसी तरह की एडिटिंग वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।
खत्म, बाय बाय, टाटा।